दोस्तों, आईबीपीएस यानी institute of banking personnel selection ने प्रोबेशनरी ऑफिसर के 4135 पदों पर हाल ही में वैकेंसी निकाली है। इस वीडियो में हम आपको इस वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल बताएंगे और साथ ही इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। आइए शुरू करते हैं इस वैकेंसी की शॉर्ट डिटेल के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन का नाम है institute of banking personnel selection यानी आईबीपीएस। जॉब कैटेगरी है बैंक जॉब, जॉब टाइप है central government job, job name है प्रोबेशनरी ऑफिसर यानी पीओ, जॉब लोकेशन है ऑल ओवर इंडिया, क्वालिफिकेशन इसमें ग्रेजुएशन मांगी है। टोटल वैकेंसी इसमें 4135 पदों पर है। इस वैकेंसी की स्टार्टिंग डेट है 20 अक्टूबर 2021 और इसकी लास्ट डेट है 10 नवंबर 2021। अप्लाई मोड इसका ऑनलाइन है। चलिए जानते हैं अब इसकी फुल डिटेल के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इसके पार्टिसिपेटिंग बैंक्स के बारे में, जिसमें number one bank of Baroda, bank of India, bank of Maharashtra, Canara bank, central bank of India, Indian bank, Indian overseas bank, Punjab national bank, Punjab and Sind bank, UCO bank, union bank of India. Total vacancy की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 4135 पदों पर आईबीपीएस ने प्रोबेशनरी ऑफिसर के पदों पर वैकेंसी निकाली है। चलिए जानते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में। प्रोबेशनरी ऑफिसर के लिए यहाँ पर ग्रेजुएशन मांगी है। अब जानते हैं एज लिमिट के बारे में। एज लिमिट में मिनिमम 20 साल और मैक्सिमम 30 साल इसमें मांगी गई है। एस सी एस टी वालों के लिए इसमें 5 साल की छूट है, ओबीसी वालों के लिए 3 साल की, पीडब्ल्यूबीडी वालों के लिए 10 साल की और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर 5 साल की छूट दी गई है। एप्लीकेशन फीस की अगर हम यहाँ पर बात करें तो S C S T P W D candidates के लिए एक सौ पिचहत्तर रुपये और अदर कैटेगरी के लिए आठ सौ पचास रुपये फीस यहाँ पर रखी गई है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन और मेन एग्जामिनेशन एंड इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन किया जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर इस वैकेंसी में रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट 20 अक्टूबर 2021 से 10 नवंबर 2021 है और इसके प्री एग्जाम ट्रेनिंग के लिए कॉल लेटर डाउनलोड करने की डेट नवंबर में बताई गई है और conduct of pre exam training की डेट नवंबर या दिसंबर में आ सकती है। ऑनलाइन एग्जामिनेशन प्रीलिमिनरी के लिए कॉल लेटर डाउनलोड करने की डेट नवंबर या दिसंबर में डिक्लेयर हो सकती है। ऑनलाइन एग्जामिनेशन प्रीलिमिनरी की डेट 4 दिसंबर 2021 से 12 दिसंबर 2021 बताई गई है और ऑनलाइन एग्जाम प्रीलिमिनरी रिजल्ट दिसंबर 2021 या जनवरी 2022 में आ सकता है और इसके मेन एग्जाम की डेट दिसंबर या जनवरी में डिक्लेयर हो सकती है।
और इसका मेन एग्जाम जनवरी 2022 में हो सकता है। इसके रिजल्ट डिक्लेयर होने की डेट जनवरी 2021 या फरवरी 2021 बताई गई है। इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर डाउनलोड करने की डेट यहाँ पर फरवरी 2022 मंथ में बताई गई है और इंटरव्यू फरवरी या मार्च 2022 में हो सकता है और इसमें प्रोविजनल अलॉटमेंट की डेट अप्रैल 2022 मंथ में बताई गई है। इनका मंथ डिक्लेयर हो चुका है, लेकिन डेट अभी डिक्लेयर नहीं हुई है। जल्द ही इनकी डेट डिक्लेयर कर दी जाएगी। दोस्तों, इस वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका official notification link, apply link और Official Website link भी मिल जाएगा। इसकी Official Website है www.ibps.in। दोस्तों, यह है IBPS का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जिसमें 4135 पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। आप यहां पर देख सकते हैं इसके participating bank, Bank of Baroda, Canara Bank, Indian Overseas Bank, UCO Bank, Bank of India, Central Bank of India, Punjab National Bank, Union Bank of India, Bank of Maharashtra, Indian Bank, Punjab and Sind Bank इसके पार्टिसिपेटिंग बैंक है। यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट डेट्स देख सकते हैं। इस वैकेंसी में रजिस्ट्रेशन करने की डेट 20 अक्टूबर 2021 से 10 नवंबर 2021 है। पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फीस 20 अक्टूबर 2021 से 10 नवंबर 2021। Download of call letter for pre exam training November 2021। Conduct of pre exam training November और दिसंबर 2021। Download of call letter for online examination preliminary नवंबर और दिसंबर 2021। ऑनलाइन एग्जामिनेशन प्रीलिमिनरी 4 दिसंबर 2021 से 11 दिसंबर 2021। Result of online exam preliminary दिसंबर 2021 और जनवरी 2022। Download of call letter for online exam main दिसंबर 2021 और जनवरी 2022। ऑनलाइन एग्जामिनेशन मेन जनवरी 2022। Declaration of result main जनवरी 2022 और फरवरी 2022। Download of call letter for interview February 2022। Conduct of interview फरवरी और मार्च 2022। प्रोविजनल अलॉटमेंट अप्रैल 2022। एज लिमिट यहाँ पर आप देख सकते हैं मिनिमम 20 साल और मैक्सिमम 30 साल। एज लिमिट में यहाँ पर छूट है। एस सी एस टी के लिए यहाँ पर 5 साल की छूट, ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर 3 साल की छूट है, पीडब्ल्यूबीडी वालों के लिए यहाँ पर 10 साल की छूट और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर 5 साल की छूट दी गई है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर ग्रेजुएशन की डिग्री मांगी है। आप ग्रेजुएशन से इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एस सी एस टी और पीडब्ल्यूबीडी के लिए यहाँ पर एक सौ पिचहत्तर और बाकी अदर कैटेगरी के लिए यहाँ पर साढ़े आठ सौ रुपये फीस रखी गई है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं पार्टिसिपेटिंग ऑर्गेनाइजेशन किन किन बैंकों में किस किस कैटेगरी के लिए कितने पोस्ट यहाँ पर निकली है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एससी के लिए छह सौ उन्यासी पोस्ट, एसटी के लिए 350 पोस्ट, ओबीसी के लिए 1102 पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर 404 पोस्ट और यूआर कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 1600 पोस्ट इस वैकेंसी में निकली है। इस तरह से टोटल 4135 पदों पर आईबीपीएस ने वैकेंसी निकाली है। सबसे पहले बात करते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा की। बैंक ऑफ बड़ौदा में एससी के लिए, एसटी के लिए, ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए और यूआर कैंडिडेट्स के लिए कोई पोस्ट नहीं है। बैंक ऑफ इंडिया के लिए एससी की अट्ठासी, एसटी की चौवालीस, ओबीसी की एक सौ अट्ठावन, ईडब्ल्यूएस की अट्ठावन और यूआर कैंडिडेट्स के लिए 240 सीट निकली है। इस तरह से बैंक ऑफ इंडिया में टोटल 588 पोस्ट पे वैकेंसी निकली है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में एससी के लिए 60, एसटी के लिए 30, ओबीसी के लिए 108, ईडब्ल्यूएस के लिए 40 और यूआर कैंडिडेट्स के लिए एक सौ बासठ, इस तरह से टोटल 400 पोस्ट निकली है। केनरा बैंक में एससी के लिए सत्तानवे, एसटी के लिए 48, ओबीसी के लिए एक सौ पिचहत्तर, ईडब्ल्यूएस के लिए पैंसठ और यूआर के लिए दो सौ पैंसठ, इस तरह से टोटल 650 पोस्ट केनरा बैंक में निकली है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में एससी के लिए एक सौ तिरानवे, एसटी के लिए 104, ओबीसी के लिए दो सौ सत्तावन, ईडब्ल्यूएस के लिए 13, जनरल के लिए तिरपन, इस तरह से total 620 post central bank of India में निकली है। इंडियन बैंक में कोई भी पोस्ट नहीं निकली है। इंडियन ओवरसीज बैंक के लिए एससी के लिए 14, एसटी के लिए 7, ओबीसी के लिए 26, ईडब्ल्यूएस के लिए 10 और जनरल के लिए 41, टोटल अट्ठानवे पोस्ट निकली है। पंजाब नेशनल बैंक में भी कोई वैकेंसी नहीं निकली है। पंजाब एंड सिंध बैंक में एससी के लिए सड़सठ, एसटी के लिए सैंतीस, ओबीसी के लिए 112, ईडब्ल्यूएस के लिए 42 और जनरल के लिए एक सौ उनहत्तर, इस तरह से total 427 post Punjab and Sind bank में निकली है। यूको बैंक में एससी के लिए छियासठ, एसटी के लिए 33, ओबीसी के लिए 118, ईडब्ल्यूएस के लिए 44 और जनरल के लिए एक सौ उन्यासी, टोटल 440 पोस्ट यूको बैंक में निकली है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो यहाँ पर एससी के लिए चौरानवे, एसटी के लिए सैंतालीस, ओबीसी के लिए 148, ईडब्ल्यूएस के लिए 132 और जनरल के लिए चार सौ इक्यानवे, इस तरह से total 912 post union bank of India में निकली है। और इन सभी को मिला के चार हजार एक सौ।
पदों पर आईबीपीएस ने प्रोबेशनरी ऑफिसर के पदों पर वैकेंसी निकाली है। तो दोस्तों, एक बार फिर हम आपको बता दें कि आईबीपीएस यानी institute of banking personnel selection ने प्रोबेशनरी ऑफिसर के 435 पदों पर वैकेंसी निकाली है, जिसमें रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 20 अक्टूबर 2021 से शुरू हो गई है और इसकी लास्ट डेट 10 नवंबर 2021 है। Job location all over India, इसका अप्लाई मोड ऑनलाइन है और आप इसमें ग्रेजुएशन से अप्लाई कर सकते हैं।